पर अब आपके सारे फिसिक्स के डिशिन माचजाउब का सफाया बस अपने फोन से कुशिंट की फोल्टो कीचो अपको और तुरंच वीडियो सिलुशन पाउग डाउलोड कीजिए डाउट्र आप अभी या फिर वाच्छाप कीजिए अपने डाउट्स आप आठ चार्सो च कि कॉन वैक्स लंज कितना दूर्पर हम एक डाइवर्जिंग लेंज डाइवर्जिंग मीर रखें ना मीरड ऐधार देवर्जिंग मीर रखें जिसका की फोकल यंथ 12 cm है ठीक है और जो की वर रियल मिज फॉर्म करेगा ठीक है शोर्स पर ही तो सूर्स पर रियल इमिज सोर्स से निकला और यहां पर रिफ्रेक्ट हो करके यहां पर माले जी कहीं मीरर रखावा हुआ यहां पर लाइट निकला और लेंज के वज़े से माले जी कि कहीं आईवन पर इमेज बनता है ठीक है और हम इसके बीचे आगर रहे हैं एक मीरर रख रहे हैं मीरर में तभी यह सोर्स पर बनेगा जबकि यहां पर इसमें परपेंडिकुलर पकड़े और यह उसी पात को रिट फंस पर लेंज से जो है न मेंज से कितना डिस्टन पर मेर को रखे ठीक है पराल लेकि सेमक्रण पर वसे हां फिरुकुलर पर नचिंत करते हैं कि यहां ऑक Death पर इसके वज़े से कहां पर इमेज बन च्ष्क पर ऩचैसिंध्या यहां पर और तो रहाए जुल्दिक Hello सब्ीक क्यों होगा U equal to minus 15 cm क्योंकि यहां पर है यह अगर यहां पर हम origin इसको यहां पर लें ठीक है तो इसकी यह left side में है जो की negative है तो minus 15 cm होगा ठीक है इसका फोकल लेंथ होता है positive में plus 10 cm focal length इधर लाई करेंगा right side में so तो यहां पर हम one upon V equal to one upon F plus one upon U में यहां पर पूट करें तो one upon V equal to one upon F कितना हो जागा plus 10 cm plus one upon minus 15 cm ठीक है यहां पर तो V equal to यहां पाजता है 30 cm आ जाता है यहां पर इसका sign जो है न पॉजिक्टिव है तो इसका sign positive क्या बनाता है बताता है कि इसका right side में यहां से जो है न 30 cm पर image बनेगा इसका ठीक है 30 cm माल लेते हैं यहां पर image बना आई बन बना ठीक है अब यह बोल रहा है कि एक जो है न हम यहां पर diverging mirror जो है हमें introduce कर दिए तो इसके वज़े से क्या होड़ा है कि कि इसका जो image है ना इसके वज़े से mirror की वज़े से reflect हो करके फिर यहां पर source पर image बन जाए तो यह path को retrace करना अगर source source पर हम किसी का image बनाए तो बनाना चाहते है तो ठीक है तो यह इतना दूर पर होना चाहिए ताकि यह retrace कर जाए path यह उप्जेक्ट के तरह काम करेगी तो आपजेक्ट इतना दूरी पर होना चाहिए कि मीरर के वज़े से भी न नीबेंग जो है यहीं बने ताकि यह फिर से रिट्रेस कर जाए पात खीक और तो मतलब कि वह कौन सा होता है मतलब कि अगर रेडियस आप कर वेचर पर हमको हमें पता है कि अगर कोई भी औजेक्ट रहे तो उसका इमेज जो है ना इमेज जो है उसका भी radius of curvature पे ही बनता है ठीक है ठीक है तो यह जो है ना यहां से यहां तक का distance कितना है 24 cm क्यों है 24 cm क्योंकि यहां पे focal length हमें जो दिया हुआ है वह है 12 cm 12 cm radius of curvature कितना होता है 2 into focal length equal to 24 cm अगर हम radius of curvature पे अगर हम कोई object रखे तो उसका image भी radius of curvature पे बनता है अगर इसका image भी radius of curvature पे बन गया इस mirror के current radius of curvature बना तो फिर यही पात को retrace करेगा और यह फिर यहां पे source पे बना देगा तो यहां से यहां तका distance 24 तो हमें question में यह पूछा गया कि mirror को कहां पे place करें ठीक है लेंस से तो लेंस का distance यह x find करना था हमें यह 30 निकल गया यह 24 है तो हमारा x कितना हो गया 30 cm minus 24 cm equal to 6 cm तो रखें तो mirror को जो हम 6 cm लेंस से प्लेश्ट करेंगे right side में तो वह retrace करेंगे बात को है